लेकिन इसके पहले कि में इस वीडियो के शुरुवात करूँ अगर आप इस चैनल पहली बार आया है तो चैनल को सब्सक्राइब किजिए बेल आइकन को प्रेस किजिए ताकि आपको ऐसे इस संदार वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहा है तो आज हम एनालिसेस करने वाले हैं LIC IPO के बारे में जिसका सिर्फ मुझे या आपको ही इंतिजार नहीं था बलकि पूरे भारत को इंतिजार था क्योंकि यह जो IPO है वो अब तक का सबसे बड़ा IPO होने वाला है और हमारे अंदर कहने के यह डर भी बैठा हुआ है कहीं इसका ह आपको इभुवाइड करना चाहिए क्योंकि हम इसके जंकारी नहीं लेते हैं हम डिसेजन नहीं ले सकते है इसमें apply करना चाहिए या avoid करना चाहिए तो पूरी तरीका से वीडियो में बने रहेगा आपको वीडियो के अंत में पूरा क्लियर हो जाएगा कि मुझे इस IPO में पैसे लगाने है या नहीं लगाने है IPO की analysis के सुरुआत करते हैं सबसे पहले हम देख लेते important date क्या है तो LIC का जो IPO है वो में 4 को open होने वाला है और उसके बाद यह आपका close date होगा में 19 को तब 4 में से लेके 9 में तक आप इसमें apply कर सकते हैं allotment date है इसका 13 में को और listing date हो का 17 में को इसका जो face value वो 10 पर equity share है और इसका जो issue price होने वाला है वो 902 से लेकर 949 तक होने वाला है यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि हम पोलिसी holder discount जो है जिन्होंने LIC के कोई ने कोई पोलिसी ले रखी होगे और मुझे लगता है कि के हर एक घर में हर एक घर में तो maximum घरों में LIC के policy होगी ही होगी तो वहां पर आपको 60 रुपीज के discount होने वाली है अगर हम 949 जो इसका maximum price है उसमें से 60 discount कर लेते हैं तो यह करीकर आपका 90 890 पर आएगा और retail के लिए discount 45 रुपीज की होने वाली है तो यह दो चीजे आप ध रहे है तोसाइज है वह आपका करीब करे 22 करोड़ 13 लाग है के आसपास है जोकि अब तक का सबसे बर आया जो कि पेटियम का issue साइज थ है वह 18 लाग के आसपास ही था और इसकी जो एप्रोक्स इन्होंने जो फंड जुटा रहे हैं ये और वो है आपका 20,507 करोर के आसपा है जैसे कि हमें कोई मतलब लेना देना नहीं है वह आपका एक्सिस कैपिटल यहां बहुत सारी आप इसमें नाम पढ़ सकते हैं और इसका जो रजिस्टरार है वह केफिन टेक प्राइबिट लिमिटेड राइट अगर आपको आपको इसू होता है तो कहां पर चेक करो कि केफ पुरा फुल्फिल होने वाला है और हो भी सकता है में भी पर पहले दिन पर फुल्फिल हो जाते हैं वह ऐसा नहीं होने वाला है कि 46 लाक्स जो नंबर है वह काफी बड़े हैं अब हम LIC के बारे में थोड़े से बेसिक डिटेल्स जान लेते हैं आप लोग को कि यार LIC के ब जो जो नी यू बुजने स प्रीमियम उसमें पृस्मेLab जो मार्केट श 연 हो गया हेल्थ इंसुरेंस हो गया और पेंशन प्रोड़क्ट भी यह ओफर करती है एस अप 13 सेटमबर 2021 के मुताबिट इसका जो एसेट्स अंदर मैनेजमेंट है जो इसकी जो यह एसेट्स को मैनेज करता है वह थर्टी नाइन लाक क्रोर है तो अपने आप में ही एक बहुत कि इनकी जो प्रेजेंस है वो ग्लोबली है जैसे कि फीजी हो गया मौरिसस हो गया बंगलाइदेस नेपाल सिंगाफूर सिर्लंका यूए बहरेन कतर कुएट एंड उनाइट किंग्डम पता ही इनका जो प्रेजेंस हो पूरी तरीके से पूरे वर्ल्ड में है आप यहां प बेचती है और दुसरा क्या करती है यह सबसे बरी इन्वेस्टमेंट कमपनी भी है दप्लान सारे कंबिनेशन ओफ इन्सूरेंस एंड इन्वेस्टमेंट वित गैरेंटी डीटर्न यह सिर्फ इन्सुरेंस नहीं बेचती है बलकि यह अपने जो भी इनके सिवाय लेते हैं इन्वेस्टमेंटी वह फिक्स रिटर्न वाली स्कीम भी बेचती है और यह श्टॉक मार्केट में भी पैसे इन्वेस्ट करती है एलाइसी है जो इसके अजेंट से उन्हें यह मार्केट में ले जाकर बेचने के लिए और असानी हो जाती है अब देख सकते हो कि लाइसी का नहीं कब से मैं कि 90's किड्स हूँ नाइटीज में जो सबसे पहले एड आती थे ना नेशनल पर वो लाइसी की ही आती थे तो वहाँ पर आपके जो ट्रस्ट की बात आती है तो लाइसी पर बहुत ज़्यदा लोग बिस्वास करते हैं तो यहाँ पर लाइसी इस सिनोनिमस विट इंसुरेंस इन इंडिया लाइट एलाइसी मैने एसेट्स ऑफ 39 लाइक करो जो कि मैंने पहले ही बता चुका है अगर आप भारत की जितनी भी मुचल फंड की इंडिस्ट्री है उसे कमबाइन कर दो तो भी यह कम ही परेंगे और यहाँ पहला है से कितनी 39 लाइक करोती है अपने आप में ही बहुत बरी बात है यह अकेली कमपनी है जो जितनी भी स्टॉक्स लिस्टेड ना इंडिया में उसकी 4 परसेंट तो खुदी करती है भाई साब यह लेडिंग इंसुरेंस प्रोवाइडर कमपनी है इंडिया में और पुरे बिस्व में पाँचवे अस्तान पे यह आती है लार्जस्ट क्लोबल कमपनी है यह पुरे बिस्व में अब हम बात कर लेते हैं कि challenges के बारे में जो कि इस IPO के negative points हो सकते हैं इस company के लिए LIC has poor new policy growth अब यह ऐसा क्यों है क्योंकि continue मतलब लगतार क्या कर रहे हैं बैचारे अपने customer को लूज करते जा रहे हैं और इनके जगह पी एक customer के कहा जा रहा है private insurance player के पास में जो जैसे क्योंकि HDFC life हो गया SBI life हो गया तो यह धीरे धीरे अपने जो इनका जो वर्चस हो वो धीरे धीरे कम ही आ रहे है the margin in insurance and investment product is low यह जो इन्सुलेंस में जो भी बना रहे है उसे margin काफी कम मिल रहा है इस भेरी डिफकल्ट टु वैलू LIC एस बिजिनेस मोडल अब इससे बिजिनेस मोडल क्यों नहीं बनाया जा सकता है जैसे के बाकी कंपनी की तरह क्योंकि LIC क्लेक्ट्स money of front and then promises to compensate policyholders at a later stage LIC क्या करते है पहले आपके insurance के नाम पर आपसे पैसे लेती है money को collect करती है और फिर आपको policyholder को compensate करती है लेटर बाद में और जो premium यह collect करते हैं या वो इंसुरेंस से करते हो आधे इंसुरेंस से आधे है फिर आधे revenue नहीं कह सकते हैं इसलिए इसे business model कहना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है अब हम बात कर लेते हैं company promoters के बारे में तापको जाइस सही बात है government company है तो the president of India acting through the ministry of finance government of India is the company promoter यह सब को पता है अब हम बात कर लेते हैं objectives of the issue के बारे में यह जो government क्यों आखिरकर sale क्यों करना चाहती है the IPO aims to utilize the net proceeds towards the following purposes right to achieve the benefits of listing the equity shares on the stock exchange stock exchange पे जो list करेकर जो भी इनका profit होने वाले है जो भी इनका पैसे आने वाले हो इसे use करने वाले है फिर से company के hit में और यह पूरी तरह से offer for sale है मतलब government क्या करें कि अपना 3.5% stake को sale कर रही है ना कि कोई जो LIC का जो है कोई भी share issue नहीं हो रहा है सिर्फ पूरी तरह के से offer for sale है और यह करीब करीब हो रहा है आपका इतना share जब कि 22 क्रोर 13,64,920 share है यह अपने shareholder को sale कर रही है बस अब हम बात कर लेते हैं company की financials के बारे में जो कि किसी भी IPO में पैसे लगाने के पहले सबसे पहले check की जानी चाहिए तो यह जो जितने भी figure आपको दीख रहे हैं क्रोर में दीख रहे है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 31 March 2020 से लेकर 31 March 2020 तक जो इनका company का total assets था वो इसमें increase हुआ है राइट 33 लाग तो पहले और यहाँ पर 34 लाग हो चुका है फिर यहाँ पर 20 से 21 की बिच में यह 37 लाग हो चुका है यह भी increase है और फिर 2021 में यह 40 लाग के आसपास हो चुका है तो यहाँ पर continuously यह graph जो है वो increase कर रही है जब कि आप है राइट अगर से हम total revenue की बात करते हैं तो आपको revenue में भी आपको यह figure जो है increase होती हुई नजर आएगी जैसे कि आप देख सेकते हो कंपनी का 31 माच लाग अनुस का revenue था 2644 करोर जो के बढ़के हो गया 20 में 2730 करोर 21 हो गया 2985 करोर और फाइनली 30 सेतंबर में चुकि इसलिए हमारे पास यह कम दिख रहा है राइट यहां पर प्रोफिट आफ्टर टैक्स की बात करते हैं तो 26 लाग 27 लाग 29 लाग और फिर यहां पर 15 लाग तो यह increase ही होती ही नजर आती है तो मेरे नजर से company के financials में कोई भी दिक्कत नहीं आती है और यह IPO ठीक ठाक मुझे लग रहा है मुझे पता है आपके मन में अभी इस IPO को लेकर डाउट होंगे तो जो भी मेरे मन में questions आया और मैंने research किया उससे में Q&A करके आपके सामने रख रहा हूं क्योंकि आपका जो questions answer type है तो आप उसको clearly समझ सकोगे लेकिन इससे research करने मेना मुझे काफी ज़्यादा लेकरने हमेहनत करनी पर इस अब अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया और आपको मजहा रहा है आपको कुछ सीखने को मिल लाइक किजिए और तब आगे बरते हैं तो प्लीज भूनाव होना है वीडियो को लाइक किजे ताकि मैं एसे ही मोटीवेट होकर आपके लिए कुछ अच्छे वीडियो बनाते रहूं तो सबसे पहरो जो मेरे मन में सवाल है थे कि संपत्ति का भाव कितना है इसका वैल्यूएशन कितना है इतना बड़ा आई प्यों होने वाला है कि यह तो यहां पर अगर आप बात करें यह जो कहीं है कि यह मैंने BBC से लिया हुआ है तो आप यह पर देख सकते हो कि कीमत जो निकाले कि यह सब को जोर के वह 5.4 लाक करोर रुपे हैं इसे ही हम इंबेड़ेट वैलू या अंतनिहृत मुल्य भी कहा जाता है तो आपको यह समझने की इंबेड़ेट वैलू क्या होता है पर अब इसका समझे कि यह जो वैलू है वह 5.4 लाक क्रोर है अब यह कंपनी इंबेडर वैलू हम क्यों निकालते हैं तो कंपनिया जब भी स्टॉक मार्केट में लिष्ट होती है ना तो वह अपना वैलूएशन करती है और उस वैलूएशन से कुछ ना हाई कम से कम 5 ताइम्स 4 ताइम्स यह 3 ताइम्स कितने ज लेकिन फिलहाल लेकिन इसको और सलहकारों के साथ बाद अब सरकार एलाइसी की निहित की मतलब सिर्फ 1.1 गुना एक दसमलों एक गुना ही आईप्यों का सियर बेचने जा रही है भाव पे यह काफे ही मतलब अच्छा कर रहे है गवर्मेंट अभी तक कि आपको ही मौका द तरक क्या सरकार जल्द ही एलाइसी के और भी सियर बाजार में बेच सकती है चैसे कि आपका रूल है गुवर्मेंट अभी बेच रही है 3.5% अपनी बेच रही है लेकिन सेवी के रूल के अनुसार आपके पास गुवर्मेंट के पास मतलब सिर्फ 25% ही होनी चाहिए किसी कं सुने चाहिए जो कंपनी के प्रमोटर नहीं है और लिश्टिंग के नियम का पालन करने के लिए सरकार को अपनी हिस्दारी 100% से घटा कर 25% तक लानी होगी मतलब गुवर्मेंट को अभी और इसमें सेल करना होगा और सरकार ने पहले कह रखका है कि वह दो से तीन सालों में 10-20% हिस्दारी और बेसकती है नियम के अनुसर उसे ऐसा करना भी है लेकिन आपको इसमें डरनी की जरूत नहीं है मैं बताता हूँ क्यों अब इसका अंसर मिलेगा आपके इस लाइन में लेकिन आज आई-पो में पैसा लगाने के लिए फिक्र की बात हो सकती है इसलिए सर कीमत आचानक गिरने का डर नहीं रहेगा तो यहां पर गौर्मेंट कहने के आपको एक साल तक तो नहीं लाने वाले हैं यह एक अच्छी बात है अब यह जो सवाल हो काफी इंपोर्टेंट है क्या एक से ज़्यादा एप्लिकेशन लागाना भी संभव है अर्चे लागाना लाउट करके दो आविदन कर सकते हैं एक पोलिसी होल्टर में अगर आपने लसी की की ले रखा अपने लाई सब्सके ले एक लोडे है तो यहां पे साहरी बात है क्लिर हो जानी चाहिए अब हम बात कर लेते हैं ग्रेम मार्केट प्रेमियम की GMP के बारे में देलाइसी आईप्यो जी एंपी ग्रेम मार्केट प्रेमियम इस 75 फिलाल मैं यह जो वीडियो बना रहा हूं वो बना रहा हूं मैं 29 अपरेल को और यहां पर इस टाइम पर जी एंपी चल रही है 75 जो की 8 परसंट के आस पास होती है अगर आप रीटेल हो मेरी वीडियो देख रहो या पॉलिसी होल्डर हो तो आपको अल्रेडि गोर्मेंट जो वो डिसकाउंट दे रही है करें 60 रूपिज की और 45 रूपिज की रीटेल कि है करीप करीब 60 रूपिज हो गए का 5 परसेंट के आस पास कमहीं ब्ल τον Kh nom क 4 में को ये लिश्ट होने वाला है तो जتهशी होने रात है कि अभी जो इसका से सिंटिमेंट है वो आपका पॉजिटिब नजर आए तो अगर आपको मेरी राय है मैं क्या करने वाला हूं आपकी राय कुछ भी हो सकती है तो मैं अपना डिसीजन आपको सुनाता हूं कि मेरा डिसीजन क्या है कि मैं अभी फिलहाल एक policy holder से और एक retail category में डालने वाला हूं फिलहाल sentiment positive है और लेकिन आप इस IPO के बारे में क्या आप प्लीज अगर चैनल में पहली बारा है और आपको यह वीडियो पसंद आई है मेरी जो रिसर्च एनालिसस जो भी है पसंद आई है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक किजिए चैनल को सब्सक्राइब किजिए और बेर आइकन को दभाई दी जागा कि जब भी मैं वीडियो अप्लोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सकें तो मैं उमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और आपके सारे डाउट्स किलियर हो जाएंगे मिलते हैं नई वीडियो के साथ तब तक के लिए टटटा बाबाए थैंक्स फो वाचिंग हुआ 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 है